Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Knowledge and Education Adda. Friends, today I am going to start the most demanded chapter, The Rise of Nationalism in Europe. This is the chapter 1 history. Friends, ये जो चैप्टर है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही कॉन्सेप्चुअल है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे यही कहूँगी कि आप बहुत ही पेशेंस के साथ इस चैप्टर को समझिएगा और मैं गारंटी लेती हूँ कि आपको ये चैप्टर ज़रूर समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम ये जानेंगे कि आज के इस चैप्टर का क्या-क्या टॉपिक्स हैं जो हमें क्लियर करना है, क्योंकि ये चैप्टर जो है वो सेक्शन वाइज डिवाइड है, मीन्स टॉपिक वाइज डिवाइड है। तो यहाँ पर सबसे पहला टॉपिक है आपका the French Revolution and the idea of the nation. आपको फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में जानना है जो कि आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा है, और इसके बाद, बाद आपको जो है, अ, नेशंस का जो आइडिया है वो कैसे होता है वो जानना है। सेकेंड आपको पढ़ना है टॉपिक में the making of nationalism in Europe, यानी यूरोप में नेशनलिज्म कैसे आया ये जानना है आपको। थर्ड आपको पढ़ना है the age of revolution, that is 1832 1848। And fourth आपको पढ़ना है the making of Germany and Italy. Fifth आपका टॉपिक है visualising the nation and six आपका टॉपिक है नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म। यहाँ पर जो एक एक पार्ट्स है, ये जो एक एक टॉपिक्स है, मैं आपको सारे क्लियर करूँगी। इस चैप्टर में हम जितने भी यहाँ पर कॉन्सेप्ट है उसे समझ लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमें ये जानना है, जैसा कि चैप्टर ही है नेशनलिज्म, तो नेशनलिज्म का मतलब क्या होता है? मेनली इसका मतलब क्या होता है, फीलिंग्स ऑफ पैट्रियोटिज्म, यानी कि देशभक्ति की भावना। अगर आप हिंदी में इसे कहें तो नेशनलिज्म का मतलब है देशभक्ति की भावना, जैसे इंडियन रिवॉल्यूशन में होता है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में होता है। हम लोग बोलते हैं भारत माता की जय, तो हमारे अंदर एक देशभक्ति की भावना आती है। दिस इज़ द नेशनलिज्म. जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये जो डायग्राम है ये हमारी भारत माता का डायग्राम है और इनको देखते ही हमारे अंदर जो है वो नेशनलिज्म स्टार्ट हो जाता है, मीन्स हमारे अंदर फीलिंग्स आने लगती हैं पैट्रियोटिज्म की। तो ये जो है कॉन्सेप्ट है नेशनलिज्म का। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और भी कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि मुझे देखने हैं और आपको समझने हैं। यहाँ पर है, अ, सबसे पहला है 1789, जिसे हम फ्रेंच रिवॉल्यूशन कहते हैं। फ्रेंड्स, ये जो 1789 है ये आप जो है क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके होंगे, जिसमें आपने फ्रेंच रिवॉल्यूशन को देखा होगा। आज के वीडियो में भी हम यहाँ पर फ्रेंच रिवॉल्यूशन को देखेंगे। 1789 में फ्रेंच रिवॉल्यूशन हैपन हुआ था, घटित हुआ था, और 1799 में Napoleon comes and start his political power in Europe.
1799 में क्या हुआ कि नेपोलियन आया और उसने अपने पॉलिटिकल पावर जो है फ्रांस में स्टार्ट कर दिए। अभी तक 1789 में फ्रेंच रिवॉल्यूशन चल रहा था, बट 1799 दैट मीन्स कि उसके 10 इयर्स के बाद क्या हुआ, नेपोलियन आया और उसने अपने पॉलिटिकल पावर फ्रांस में स्टार्ट कर दिए। फिर 1804 में क्या हुआ, इस नेपोलियन ने अपना एक कोड बनाया जिसे कहते हैं द सिविल कोड और नेपोलियन कोड। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं 1804 में जो कोड आया था उसे हम नेपोलियन कोड भी कह सकते हैं, बिकॉज क्योंकि ये नेपोलियन ने बनाया था। फिर 1815 में आया था the the battle of Waterloo, जो कि नेपोलियन और प्राब्स के बीच में हुआ था। ये प्राब्स क्या होते हैं? P for Prussia, R for Russia, A for Austria and B for Britain. इनको मिलाकर प्राब बनता है, जो कि नेपोलियन और प्राब के बीच में वाटरलू का वॉर हुआ था, बैटल हुआ था 1815 में। और इसका रिजल्ट हुआ कि नेपोलियन क्या हो गया, हार गया। Means Napoleon defeated by Prab after the war, ये उसका रिजल्ट हुआ। And in France again monarchy monarchy stabilised by Prab and treaty of Vienna was signed. यहाँ पर फ्रांस में मोनार्की फिर से स्टेबलाइज्ड हो गया और उसके बाद जो है ये किसके थ्रू होगा, क्योंकि प्राब जीते हैं, जो जीता है वही अपना स्टार्ट करेगा, उस वही अपना शासन करेगा, तो यहाँ पर वही होता है। और फिर ट्रिटी ऑफ वियना क्या हो जाता है, साइन हो जाता है। और ये ट्रिटी ऑफ वियना क्या है, एक पीस की ट्रिटी है, means treaty of Vienna is the treaty of peace. शांति के लिए यहाँ पर जो है एक तरह की यहाँ पर क्या बनाई गई, एक यहाँ पर ट्रिटी बनाई गई, उसको साइन किया गया। और in France Bourbon dynasty restored, यानी फ्रांस में फिर से बॉर्बन डायनेस्टी का स्टार्ट हो गया। यहाँ पर ये जो कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं आपको समझना बहुत ज़रूरी है। कुछ अलग-अलग वर्ड्स आपको सुनने को मिले होंगे, जैसे मोनार्की वगैरह, ये सब क्या होते हैं अभी आप समझेंगे। इसके पहले एक चीज़ आपको बताऊंगी कि जैसे अगर कोई राजा है, वो क्या कर रहा है, शासन कर रहा है, ठीक है, वो बहुत ही मान लीजिए अच्छा है, पर पहले क्या होता था, पहले आपने सुना भी होगा स्टोरीज़ में कि राजा जब भी डेथ करता था उसके बाद उसका बेटा ही क्या बनता था, नेक्स्ट किंग बनता था, ठीक है, दूसरा राजा बनता था। फिर जब वो मरता था तो उसके बाद उसका बेटा बनता था। अब ये डिपेंड नहीं करता कि कौन कैसा है, बस वो उसका बेटा है तो वो उसके लिए वहाँ पर वो किंग बनेगा ही बनेगा। तो वो कैसा भी हो सकता है, वो अच्छा भी हो सकता है, वो बुरा भी हो सकता है। तो वही चीज़ यहाँ पर ही होती थी कि मोनार्की सिस्टम में, ठीक है। और इसी के अलावा यहाँ पर अभी आप और भी चीज़ें समझेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। यहाँ पर आपको पढ़ना है, सबसे पहले मैं समझा देती हूँ मोनार्की, ठीक है। मोनार्की क्या है? A country that is govern by a king और क्वीन और मोनार्क। मीन्स ऐसी कंट्री जो कि किसी राजा या रानी या फिर किसी मोनार्क यानी शासन के द्वारा क्या किया जाए, गवर्न किया जाए यानी शासित किया जाए।
And monarchy is the form of government. और मोनार्की क्या है? एक गवर्नमेंट का तरीका है, ठीक है। मोनार्की एक तरीका है जिसमें क्या होता है कि अगर राजा शासन कर रहा है तो उसी के ही जितने भी सन हैं वही शासन करते आएंगे, ठीक है। मतलब उसी के ही जितने फै-, फैमिली में हैं वही सब शासन करते आएंगे, किसी और को करने का मौका ही नहीं मिलेगा। तो ये है मोनार्की सिस्टम। इसके अलावा आपको यहीं पे एक और समझना है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी को ही हम लिबरलिज्म कहेंगे, अभी आगे हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ये क्या होता है? अ गवर्नमेंट और a system in which the government of a country is elected by the people. Means ऐसा शासन जिसमें जो भी मतलब गवर्नमेंट बनती है वो किसी जनता यानी कि हम लोगों के द्वारा इलेक्ट की जाती है, चुनी जाती है। जैसे इस समय हमारे यहाँ चल रहा है दैट इज़ डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी ही सबसे बेस्ट माना जाता है क्योंकि ये हमारे द्वारा जो इलेक्ट किए हुए पर्सन होते हैं वही क्या करते हैं, वहाँ पर गवर्नमेंट बनते हैं। यहाँ पर जो है मोनार्की सिस्टम एकदम जस्ट इसके अपोजिट होती है और यही हम सभी चाहते भी हैं। लेकिन जैसा कि आपका ये चैप्टर है, इस चैप्टर में आपको समझना है कि नेशनलिज्म कैसे आया यूरोप में, यानी देशभक्ति कैसे हुई। यहाँ पर पहले से ही मोनार्की सिस्टम चलते आ रहा था, लेकिन धीरे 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 यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर लोगों के अंदर जो है वो, अ, अपने से एक तरह का वहाँ पर मोटिवेशन हुआ और लोगों ने डेमोक्रेसी की डिमांड की और डेमोक्रेसी भी स्टार्ट हुआ है। लेकिन कैसे हुआ, एक टाइम आया उसका, ठीक है, एक बार ही नहीं कि आज सुबह उठे और दिखा कि डेमोक्रेसी आ गया, ऐसा नहीं है। कल सोए, अ, तो, अ, हमारा जो है मोनार्की था और सुबह उठे तो डेमोक्रेसी, ऐसा कुछ नहीं था। ये धीरे-धीरे एक टाइम पीरियड था, ठीक है। जैसे हमारा देश आज़ाद हुआ है वैसे ही और भी सारे देश थे जहाँ पर क्या था कि लोग परेशान थे उनसे, वहाँ के जो भी मतलब गुलाम थे उनसे होकर के वो बहुत परेशान थे। जैसे इंडिया के लोग परेशान थे वैसे ही वहाँ भी था। लेकिन सभी देश अपना, सभी देशों ने अपना एक अलग इंडिपेंडेंस अचीव किया बाद में, और वो धीरे-धीरे हुआ। और ये जो आपका, अ, जैसे कि यूरोप है, यूरोप एक, अ, मतलब पूरा एक एरिया है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे कंट्रीज़ हैं। यूरोप में सिर्फ एक कंट्री नहीं है, बहुत सारे कंट्रीज़ हैं, उसी में फ्रांस वगैरह सारे इसी में आएंगे। और आप वन बाय वन समझेंगे कि एक बार में ही डेम-, डेमोक्रेसी यहाँ पे नहीं आई है, एक बार में यहाँ पर जो है नेशनलिज्म नहीं आया, यहाँ पर जो भी आया वो वन बाय वन आया है। पहले फ्रांस हुआ या मतलब वन बाय वन यहाँ पर होगा, ठीक है। आप समझेंगे कैसे इटली, फिर फ्रांस, फिर आपका जर्मनी, फिर देन धीरे धीरे आपका सभी जो है उसमें पूरा जो आपका यूरोप है वो आपका नेशनलिज्म में हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसा कि आपको अब पढ़ना है नेक्स्ट, ये जो फर्स्ट हमारा टॉपिक है क्या है, the French Revolution and the idea of the nation. यानी सबसे पहले यहाँ पर क्या हुआ हमारा, जो स्टार्ट हुआ है वो फ्रेंच रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ है। यानी कि ये जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन है ये 1789 से स्टार्ट हुआ है। तो अभी आपने ये चीज़ प्रीवियस में मैंने अभी स्लाइड में आपको दिखाया था कि French revolution started in 1789, यहीं से होगा, ठीक है। Which was the first expression of the nationalism in Europe. यहाँ पर दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे कहा कि एक बार में ही जो है वो आपका रिवॉल्यूशन नहीं आया, ठीक है, वन बाय वन आया। तो सबसे पहले शुरुआत जो थी वो आपके फ्रेंच वालों ने की थी, ठीक है, फ्रांस ने की थी। तो फ्रेंच में कब हुआ था? 1789 में क्या हुआ था, यहाँ पर नेशनलिज्म स्टार्ट हुआ था। French people demanded abolishment of monarchy and stabilised of democracy, यानी कि फ्रेंच के लोगों का ये डिमांड था कि जो मोनार्की सिस्टम है उसे हटा दिया जाए, समाप्त कर कर दिया जाए और डेमोक्रेसी वर्ड जो आप सुने हैं अभी अभी पढ़ चुके हैं, डेमोक्रेसी को स्टार्ट कर दिया जाए, यानी डेमोक्रेसी स्टार्ट कर दिया जाए। मीन्स ऐसा गवर्नमेंट बने वहाँ पे कि जो वहाँ के पीपल्स के द्वारा ही किया जाए, किया जाए, इलेक्ट किया जाए, उन्हीं के थ्रू इलेक्ट किया जाए, चुना जाए। यानी जैसे हमारे यहाँ इस समय होता है, ठीक है, वैसे इंडिया में, वैसे ही पूरे देश में वहाँ पर भी डिमांड थी कि डेमोक्रेसी बन जाए, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग है, फर्स्ट आपका टॉपिक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि there are major changes during French revolution, ठीक है। फ्रेंच रिवॉल्यूशन तो हुआ 1789 में आपका, लेकिन बहुत सारे चेंजेस हुए। जैसे फर्स्ट है आपका power transferred from monarch to common people. यहाँ पर क्या हुआ कि कुछ जो पावर थे वो आपके मोनार्क यानी कि या किंग हो सकता है या फिर कोई क्वीन हो सकती है या फिर आपका कोई भी एक शासन हो सकता है, शासक हो सकता है, ठीक है। उनसे जो भी पावर है वो कॉमन पीपल में ट्रांसफ़र हो गई। दूसरा चेंज क्या हुआ कि they introduce their new flag, उन्होंने अपना एक नया झंडा बना लिया, ठीक है, जैसे हमारा इंडिया में झंडा है वैसे ही। और French become the national language, यहाँ पर फ्रेंच नेशनल लैंग्वेज बन गई फ्रांस में। New national anthem composed and oath taken, नया नेशनल एंथम बना, लोगों ने कस्में खाई, शपथ वगैरह लिए गए कि ठीक है अब सब कुछ अच्छे से चलेगा। State general elected by common people and renamed as national assembly, यानी स्टेट जनरल जो थे वो सामान्य लोगों यानी कि जनता के द्वारा चुने जाने लगे और उनका नया नाम हो गया जो कि था नेशनल असेंबली, ठीक है। और internal custom duties were abolished, यानी कि जो भी इंटरनल कस्टम ड्यूटीज़ थी वो सब समाप्त कर दिए गए। Nationalism taken aboard by French armies, यानी कि नेशनलिज्म जो थे वो फ्रेंच आर्मी के द्वारा क्या किए जाने लगे, लिए जाने लगे, ठीक है, यानी उनके अंदर भी देशभक्ति की भावना हो गई। तो ये चेंजेस उनके अंदर क्या हुए, स्टार्ट हुए, ठीक है।
फिर अब आपको यहाँ पे क्या पढ़ना है, अब आपको पढ़ना है कि जैसे आपने ये देखा कि ठीक है 1789 में तो हुआ हमारा, यहाँ पर क्या हुआ कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो है स्टार्ट हो गया था, बट उसके 10 साल बाद क्या हुआ, in 1799 Napoleon seized political power. फिर से क्या हुआ कि अभी तक तो सब खुश थे, लेकिन ये खुशी ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाई, नेपोलियन आ गया, ठीक है। अभी तक तो सब कुछ ठीक था, वहाँ के लोगों ने अपना जो है किसी तरीके से जो है नेशनलिज्म स्टार्ट कर भी दिया, बट अब नेपोलियन फिर से आ गया, तो उसने अपने पॉलिटिकल पावर को वहाँ क्या कर दिया, उसने सीज्ड कर दिया। फिर 1804 में क्या हुआ, नेपोलियन ने अपना कोड स्टार्ट कर दिया, जिसे हम कहते हैं नेपोलियनिक कोड या फिर सिविल कोड ऑफ 1804। तो ये जो नेपोलियन कोड है फ्रेंड्स, ये आ, मतलब कि इतना भी बुरा नहीं था। यहाँ पर जो नेपोलियन कोड है इसके दो इफेक्ट देखने को आपको मिलेंगे, एक तो पॉजिटिव व्यूज़ आपको मिलेंगे और निगेटिव व्यूज़ भी मिलेंगे। यानी कि नेपोलियन जो था वो इतना भी बुरा नहीं था। अभी आप पॉइंट्स को देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये जो नेपोलियनिक कोड थे उसके कुछ पॉजिटिव व्यूज़ आप समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वो भी एक अच्छा था, ठीक है। जैसे उसने क्या स्टार्ट किया नेपोलियन ने, सेवनटीन एटी नाइन में था, ठीक है, रिवॉल्यूशन स्टार्ट हो गया था और चल रहा था, लेकिन दस साल के बाद फिर से नेपोलियन आ गया। सेवनटीन नाइन्टी नाइन में उसने अपने एक कोड स्टार्ट की, ठीक है, जो कि 1804 में बनाई, ठीक है, आ तो गया था बट बनाई उसने 1804 में। उसने क्या बनाया, उसने ये आ, कहा कि उसने राइट टू प्रॉपर्टी स्टार्ट कर दी, यानी कि उसने सभी के लिए क्या किया, मतलब आ, जो है एक समान, मतलब राइट टू प्रॉपर्टी स्टार्ट की, ठीक है। और स्टेबलाइज्ड इक्वलिटी बिफोर लॉ, यानी कि सभी के लिए समान क्या हो गए, लॉ, नियम बना दिए गए, ठीक है, यानी कि जो भी नियम बनाए गए वो सभी के लिए समान बना दिए गए। और यहाँ पर फ्यूडल सिस्टम वॉज एबॉलिश्ड, यानी कि जो भी यहाँ पे फ्यूडल सिस्टम थे उनको क्या कर दिया गया, फिनिश कर दिया गया, ठीक है। और transport and communication system were improved, तो ट्रांसपोर्ट और जो कम्युनिकेशन सिस्टम्स थे वो सभी क्या कर दिए गए, वहाँ पर इम्प्रूव कर दिए गए, ठीक है। और यहाँ पर गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस वर रिमूव्ड, यानी कि जो भी रिस्ट्रिक्शंस थे वो रिमूव कर दिए गए, हटा दिए गए गिल्ड के थ्रू। तो यहाँ कुछ इसके पॉजिटिव आपको व्यूज़ देखने को मिल सकते हैं कि इस तरह से जो है उसने सबसे अच्छी बात की कि उसने सबके लिए बराबर नियम बनाया, ठीक है, स्टेबलाइज्ड इक्वलिटी बिफोर लॉ, इस बात के लिए सभी खुश थे। लेकिन यहीं पर क्या था, कुछ इसके जो है वो नेगेटिव व्यूज़ भी थे, तो इसे देख लीजिए। Some negative views of Napoleonic code, जैसे they introduce tax like seed tax, ठीक है, उसने बीजों पर जो है, जैसे मान लीजिए बीजों पर क्या कर दिया, टैक्स बढ़ा दिया, ठीक है, उसने टैक्स को बढ़ा दिया, जैसे लाइक सीड टैक्स, ठीक है। और they force people to join the army, censorship were imposed, यानी कि they force people to join the army, means उसने जो है uh, लोगों को ज़बरदस्ती आर्मी को ज्वाइन करवाना स्टार्ट कर दिया कि तुम भी चलो और आर्मी को ज्वाइन करो, उसकी मन, उसकी मन हो या उसका इच्छा हो या ना हो, लेकिन उसे उठा करके जो है आर्मी ज्वाइन करवा देना। और सेंसरशिप वर इम्पोज्ड, यानी कि सेंसरशिप को क्या कर दिया गया वहाँ पर लागू कर दिया गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पर कुछ उसके निगेटिव व्यूज़ थे नेपोलियन के। फिर लेकिन क्या हुआ, नेपोलियन भी ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगा, ठीक है। अभी आप समझेंगे इस चीज़ को। एटीन फिफ्टीन में नेपोलियन भी क्या हो जाता है, वहाँ पर जो होता है, आपने भी वाटरलू देखा था, उसका जो बैटल होता है उसमें भी नेपोलियन क्या हो जाता है, हार जाता है, ठीक है। आपने अभी फर्स्ट स्लाइड में आपको आपने ये चीज़ देखी थी कि ये जो नेपोलियन था, यहाँ पर क्या होता है, इसके जो भी मतलब कि पॉजिटिव व्यूज़ थे उसको तो ठीक है लोगों ने एक्सेप्ट तो किया, बट जैसे कि आपने यहाँ चीज़ एक, एक चीज़ आपने देखी थी कि इसका जो है 1815 में ये हार चुका था, ठीक है। इसने क्या किया, ये देखिए 1815 में बैटल हुआ था जो कि वाटरलू का प्राग और नेपोलियन के बीच में, बट ये ज़्यादा दिन नहीं चल पाया। 1815 में नेपोलियन हार गया और फिर से वहाँ पर क्या हो गया, बॉर्बन डायनेस्टी स्टार्ट हो गई। अब आपको पढ़ना है सेकेंड टॉपिक जो कि है the making of nationalism in Europe, यानी कि जो आपका यूरोप में नेशनलिज्म है वो कैसे स्टार्ट हुआ। Till the mid eighteen century there were no nation states. Eighteen century के बीच में कोई भी नेशन स्टेट्स नहीं थे, ठीक है। There are so many diversity, हर जगह बहुत ही क्या थी, विविधता थी, सब जगह लोग अलग-अलग थे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर ऑफ यूरोपियन सोसाइटी, सभी चीज़ें अलग थी। यहाँ पर जो यूरोपियन सोसाइटी थी वो भी अलग-अलग थी। यहाँ पर तीन टाइप्स थे उसके, एक थे ऑटोक्रेसी, दूसरे थे पीजेंट्री एंड थर्ड था आपका द न्यू मिडिल क्लास, ठीक है। तो ऑटोक्रेसी क्या होते हैं, सॉरी एरिस्टोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी क्या होते हैं, एरिस्टोक्रेसी होते हैं जो हाई क्लास सोसाइटी के लोग थे, जैसे कि लैंडलॉर्ड्स वगैरह, ठीक है, high class society like landlords. और ये जो लोग थे बहुत ही कम थे, जैसे कि आ, बहुत ज़्यादा अमीर नहीं होते, ठीक है, जैसे अमीर लोग बहुत ज़्यादा नहीं होते, जैसे कि बहुत ज़्यादा जो अमीर लोग होते हैं एकदम हाई क्लास वाले, उनकी जो पॉपुलेशन होती है वो अक्सर कम ही होती है, ठीक है। और यानी कि they have less population, okay, they are dominate, यानी कि वो सभी क्या थे, डोमिनेट थे। और दे हैव ऑल राइट्स, लेकिन उनके पास जितने भी राइट्स होते हैं वो सारे प्रेजेंट थे, यानी कि उनको, उनको जितने भी आ, कानून थे उनके पास, मतलब कि जितने भी पावर्स थे वो सारे इनको मिले थे। राइट्स मीन्स जितने भी अधिकार, जैसे आज आपको सारे अधिकार मिले हैं, ठीक है, आपको जितने भी राइट्स हैं आपके आ, आपके संविधान में आपको जितने भी राइट्स हैं वो आपको मिले हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या था कि सिर्फ जो आपके एरिस्टोक्रेसी वाले थे सिर्फ इन्हीं को ही राइट्स मिले थे, बाकी जो हैं उनसे मतलब नहीं था।
अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट है आपका peasantry and the middle class. Peasantry क्या करते थे, ये लोग क्या थे, ये ये जो छोटे थे, ठीक है, जिनके पास कोई भी ज़मीन नहीं थी, ये वो लोग थे। देन क्या थे ये, लो क्लास लैंडलेस पीपल थे, ठीक है। एंड मोर पॉपुलेशन, इनकी जो पॉपुलेशन थी बहुत ज़्यादा थी, जैसे कि आज भी आप देखते होंगे कि गरीबों की संख्या क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। दे हैव नो राइट्स, लेकिन इनके पास कोई भी राइट्स नहीं थे, बिल्कुल भी कोई भी इनको अधिकार नहीं मिले थे, इनके साथ जो चाहे वो अन्याय होता रहता था, ठीक है। और अब हम देखेंगे द न्यू मिडिल क्लास क्या थे, they are educated population of industrialist like doctors, teachers etcetera. यानी जितने भी एजुकेटेड लोग थे, जैसे डॉक्टर्स हो गए, टीचर्स हो गए, ये सारे जो थे आपके न्यू मिडिल क्लास में आते थे। तो इस तरह से तीन कैटेगरी थी, ठीक है। जैसे कि अगर आपने देखा तो एरिस्टोक्रेसी वाले क्या थे, वो अमीर थे लेकिन कम थे, ठीक है, उनके पास सारे पावर थे। लेकिन पिजेंट्री के पास कोई भी पावर नहीं थी और इनके पास लेकिन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी और ये लोग लैंडलेस पीपल थे। लेकिन इनके बीच में आते हैं कि मिडिल क्लास वाले, ठीक है, द न्यू मिडिल क्लास, इनके पास जो आ, क्या था कि नॉलेज बहुत ज़्यादा था, ये बहुत ज़्यादा एजुकेटेड थे, जैसे डॉक्टर्स और टीचर्स होते हैं ये उन्हीं की कैटेगरी में थे, ठीक है। उस टाइम के जितने भी डॉक्टर्स और टीचर्स थे वो द न्यू मिडिल क्लास की कैटेगरीज में आते थे। और जो भी नेशनलिज्म यूरोप में स्टार्ट हुआ वो सिर्फ इन्हीं की वजह से हुआ, क्योंकि ये एजुकेटेड थे। तो आपको भी पता है कि पिजेंट्री लोग पहले से बहुत परेशान हैं, ठीक है, अभी बहुत परेशान है, एरिस्टोक्रेसी के पास सारे राइट्स हैं, इनके पास कुछ भी नहीं है बेचारों के पास, कोई कभी भी कुछ भी इनको परेशान कर सकता था। तो जाहिर सी बात है कि अगर कुछ भी होगा तो ये न्यू मिडिल क्लास से ही सपोर्ट हो करेंगे, उन्हीं को ही करेंगे, ठीक है। कोई भी चीज़ होगी, कोई भी अगर रिवॉल्यूशन होगा तो ये उन्हीं को सपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पर दो जो मिडिल क्लास वाले थे, दे स्टेबलाइज्ड लिबरल नेशनलिज्म, इन लोगों ने लिबरल नेशनलिज्म को स्टार्ट किया, ठीक है, उसको स्टेबलाइज किया जो आपके न्यू मिडिल क्लास वाले थे। और इन्हीं ने ही क्या किया, पिजेंट्री वालों को यहाँ पर क्या राइट्स को भी दिलाया और रिवॉल्यूशन भी हुआ। अभी आप देखेंगे, ये सारी चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। और भी कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पे मिडिल क्लास वालों के लिए। The new middle class wants individual freedom, equality before law, government by consent. मतलब ये जितने भी मिडिल क्लास वाले थे, ठीक है, ये क्योंकि बहुत एजुकेटेड थे तो इनको पता था कि राइट्स क्या होते हैं और किसको मिलने चाहिए, तो इसीलिए ये चाहते थे कि सभी को बराबर लॉ मिले, ठीक है, बराबर यहाँ पर इक्वालिटी रहे सबके साथ, सभी को क्या मिले, फ्रीडम मिले और सभी के द्वारा सभी के क्या हो सके यहाँ पर डेमोक्रेसी स्टार्ट हो जाए, ठीक है। ये लोग डेमोक्रेसी को ही चाहते थे। And the new middle class also create the idea of nationalism. और न्यू मिडिल क्लास ने ही क्या किया, नेशनलिज्म का आइडिया क्या किया यहाँ पर जो है स्टार्ट किया।
तो पेजेंट्री वाले जो थे वो इनको सपोर्ट तो करेंगे ही, ठीक है। बट क्या हुआ, but before nationalism in Europe there were no nation states in Europe because of not common identity और कल्चर। यहाँ पर क्या हुआ, एक चीज़ आपको मतलब कि, जैसे कि अगर आप कहें कि चलिए मान लीजिए नेशनलिज्म को स्टार्ट करना है, ठीक है, लेकिन क्या होना चाहिए, सबकी सोच एक होनी चाहिए, ठीक है, सबकी लैंग्वेज एक होनी चाहिए और लगभग मान के चलिए कि मतलब लगभग वहाँ का कल्चर भी एक होना चाहिए। लेकिन इस समय क्या था कि एटीन सेंचुरी के टिल में, ठीक है, उसके बीच में जितने भी मतलब लोग थे उन बीच में हर चीज़ in different areas and spoke dif- different languages like German, Italian, Magyar, Polish, etc. यानी कि जो भी लोग रहते थे वो सब अलग अलग जगह, ठीक है, कोई कहीं रह रहा है, कोई कहीं रह रहा है और कोई कुछ भी बोल देता था, ठीक है, जिसको समझ में आया तो उसको अगर जर्मन आती है, ठीक है, वो पैदा होते ही जर्मन सीखा है तो जर्मन ही बोलता आ रहा है, उसने इटालियन सीखा है तो वो इटालियन ही बोलता आ रहा है। तो सबकी क्या है अपनी एक अलग लैंग्वेज थी। तो इतनी ज़्यादा मतलब उनके बीच में डाइवर्सिटी है, बट उनको भी नेशनलिज्म मतलब स्टार्ट करना है, यानी वहाँ रिवॉल्यूशन तो लेकर आना ही था, क्योंकि तभी तो वहाँ पर जो होगी वो इंडिपेंडेंस होगी, वहाँ के लोग क्या हो जाएंगे, उन पिजेंट्री वालों को भी राइट्स मिलेगा। तो यहाँ पर हुआ क्या कि जैसे कि आपको पता है कि वाटरलू का जब बैटल हुआ था, ठीक है, after the battle of Waterloo between Napoleon and Prague there are two thoughts stabilise, ठीक है, दो तरह के थॉट्स स्टेबलाइज्ड हुए। फर्स्ट हुआ कंजर्वेटिज्म और दूसरा हुआ रिवॉल्यूशनरीज, ठीक है, रिवॉल्यूशनरी। तो फर्स्ट क्या है कंजर्वेटिज्म, ये क्या थे, they sign treaty of Vienna. ये वही लोग थे जिन्हें, जिन्होंने ट्रीटी ऑफ वियना साइन किया था। तो अपने माइंड को रिकॉल कीजिए और सोचिए कि ट्रीटी ऑफ वियना किसने साइन किया था, तो प्राग वालों ने किया था। और ये वही लोग थे जिन लोगों ने जो है ये आपके जो एरिस्टोक्रेसी एंड पेजेंट्री वगैरह जो दो क्लासेस थे इनको जो है स्टेबलाइज किया था, ठीक है। द न्यू मिडिल क्लास तो वो अपनी अलग सोसाइटी थी उनकी, क्योंकि वो हाई एजुकेटेड लोग थे, और एरिस्टोक्रेसी वगैरह जो है वो इसी में आएंगे। Okay, they want only monarchy system. ये जो कंजर्वेटिज्म थे ये सिर्फ और सिर्फ मोनार्की सिस्टम ही चाहते थे। It is a thought of aristocrats. Okay, ये क्या है, एरिस्टोक्रेट्स के थॉट्स हैं। जो भी, जो भी सोच है, मीन्स इसकी कैटेगरी में कंजर्वेटिज्म में कौन आएगा, तो एरिस्टोक्रेट्स आएंगे। एंड रिवॉल्यूशनरी में कौन आते हैं, it is the thought of peasantry plus the new middle class. Okay, यानी जो न्यू मिडिल क्लास और पेजेंट्री लोग हैं वो सारे इसी में आएंगे। And they want nationalism and democracy. ये सभी लोग क्या चाहते थे, नेशनलिज्म चाहते थे एंड डेमोक्रेसी चाहते थे।
तो क्या हुआ कि इन सभी को क्या चाहिए, ठीक है, इन सभी को नेशनलिज्म और डेमोक्रेसी चाहिए। तो जो भी रिवॉल्यूशनरी मतलब जो भी आपके पिजेंट्री और मिडिल क्लास वाले हैं वो सारे इसी में आएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना होगा कि इस तरह से जो भी मतलब चीज़ें बनी, ठीक है, वो सारा जो भी मतलब बना आपका, ठीक है, जो भी आपका रिवॉल्यूशन हुआ, आपका नेशनलिज्म हुआ यूरोप में, वो सारा आपका पिजेंट्री और न्यू मिडिल क्लास की वजह से ही हुआ। तो इस तरह से जो भी मतलब यूरोप में आपका नेशनलिज्म स्टार्ट हुआ वो हो चुका था और वहाँ पर क्या हो गया था कि आ, लोगों को मतलब वहाँ पर जो है अच्छे से राइट्स वगैरह मिलने स्टार्ट हो गए थे, ठीक है। फिर अब आपको पढ़ना है, आपका थर्ड आपका टॉपिक है the age of revolution, that is 1830 to 1848। यहाँ जो आपका जो 1830 से 1848 के बीच में जो भी रिवॉल्यूशन हुआ यहाँ आपको वो पढ़ना है। तो इसे भी समझना बहुत ज़रूरी है आपको, है ना। तो यहाँ हुआ क्या था, ये जो आपका 1830 से 1848 के बीच का जो भी एज है, ये रिवॉल्यूशन का एज क्यों कहा जाता है, ऐसा क्या रीज़न है। तो जैसे कि क्या हुआ था इसमें, in this age liberalism and nationalism become very popular in Europe, specially by revolutionaries, है ना, क्योंकि आप भी रिवॉल्यूशनरीज ही हैं जिनकी वजह से ही नेशनलिज्म और लिबरलिज्म स्टार्ट हुआ है। तो ये जो भी एज होगा, जो भी स्टार्ट होगा, वो इस एज में जो भी रिस्पॉन्सिबल होंगे मेनली इन्हीं लोग होंगे, स्पेशली इन्हीं लोग होंगे, ठीक है। This is the period of hunger and hardships. लेकिन इस रिवॉल्यूशन का रीज़न भी है, लोगों के पास क्या था इस एज में, क्या हो गया था कि वहाँ पर जो है सूखा पड़ गया था, पैसे नहीं थे लोगों के पास, वहाँ के लोग भूखे रह रहे थे, वहाँ बहुत ज़्यादा कठिनाई हो गई थी। तो ऐसे अगर आपसे कहा जाए कि इंडिया में अभी आ, क्या हुआ था कि अंग्रेज़ों का शासन था, ठीक है, स्टार्टिंग में तो अंग्रेज़ लोग आए, आराम से रहे, इंडिया वालों ने भी कोई भी उनका अपोज नहीं किया। लेकिन जब उनको लगा कि अब काम नहीं बनने वाला है, नहीं बनने वाला है और उनको बहुत ज़्यादा मतलब कि लगने लगा कि हमको बहुत दबाया जा रहा है, ठीक है, लोगों को वहाँ इंडिया में भी प्रॉब्लम होने लगी, तो वही चीज़ दूसरी कंट्रीज़ में भी हुई थी, ठीक है, यूरोप वगैरह में भी यही चीज़ हुआ था और सभी वहाँ पर चाहते थे कि फ्रीडम मिले, सभी को मिले, ठीक है, सभी को इक्वल राइट्स वगैरह मिले। तो लेकिन एक बार में लोगों ने नहीं स्टार्ट किया, ठीक है, जैसे वहाँ पर हंगर शिप हार्डशिप्स वगैरह हुई, ठीक है, वहाँ के हंगर स्टार्ट हो गया, वहाँ के लोग भूखे रहने लगे, और भी कई रीजंस थे जो कि रिवॉल्यूशन को स्टार्ट करेगा, इसीलिए कहा जाता है इसे द एज ऑफ रिवॉल्यूशन, क्योंकि ये इस इस एज के लोगों में मतलब 1830 से 1848 के बीच में।
लोगों में इतना गुस्सा आ गया था कि अब मतलब किसी तरीके से अब जो है मतलब मुझे चाहिए इंडिपेंडेंस, ठीक है, उन लोगों ने ये मान लिया था। तो रिवॉल्यूशन को स्टार्ट करना ही ज़रूरी था। तो the population increased and food shortage start, machine were taking the place of man, so unemployment increase. ये चीज़ आपको समझ में आएगी कि लोगों में पॉपुलेशन बढ़ेगा तो खाने का तो कमी होगा ही, ठीक है, फूड का शॉर्टेज तो होगा ही होगा, पक्का है। और फिर उसके बाद आपको पता है कि उस समय यहाँ पर क्या था कि मान लीजिए इतना नहीं था, लेकिन अदर कंट्रीज़ में मशीन वगैरह बहुत पहले बन चुकी थी, तो वहाँ पर मशीनों की जगह पर जो भी थे मतलब इंसानों की जगह पर मशीन जो थे वो काम करने लगे, तो लोगों में अनएम्प्लॉयमेंट होने लगा, उनको काम करने के लिए नहीं मिल रहा तो बेरोजगारी तो होगी ही होगी। फिर ये सारी चीज़ें वहाँ पर क्या हुई, स्टार्ट हो गई। यही सब रीज़न है जो कि रिवॉल्यूशन को स्टार्ट करेगा। फिर क्या हुआ कि in eighteen thirteen eighteen thirty Bourbon king were overthrown by liberal revolution. अब यहाँ पर क्या हो गया कि this is the July revolution in France. France के जुलाई वाले रिवॉल्यूशन में क्या हुआ कि जैस, जैसे कि ये क्या है कि एज ऑफ रिवॉल्यूशन है, ठीक है, तो वन बाय वन सब में रिवॉल्यूशन होगा, ठीक है, सभी कंट्रीज में होगा। तो फ्रांस में क्या हुआ, जुलाई में रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ और 1830 में बॉर्बन किंग थे, उनके जो जगह पर क्या हुआ कि लिबरल रिवॉल्यूशन स्टार्ट हो गया और उनको जो है हटा दिया गया, ठीक है। फिर वहाँ पर क्या हुआ कि Belgium got separated from UK, ठीक है, बेल्जियम को जो था वो यूके के थ्रू सेपरेट कर दिया गया, अलग कर दिया गया। एंड ये क्या थे, this is the revolution of Brussels, ठीक है, ये वहाँ का रिवॉल्यूशन था। तो इसी के साथ ही यहाँ पे और भी रिवॉल्यूशंस होंगे, अभी इसमें आप देखेंगे जैसे कि ग्रीक रिवॉल्यूशन क्या हुआ, it starts in 1821। Greek revolution 1821 में स्टार्ट हुआ था, लेकिन फिर उसके बाद जो है during the Greek war public got supported by Greeks, western European artist, artist, poets वगैरह से ये सभी क्या किए जाने लगे, सपोर्ट किए जाने लगे। लेकिन आपको भी पता है कि रिवॉल्यूशन एक साथ ही स्टार्ट नहीं होता, ठीक है, धीरे धीरे लोगों के अंदर जब गुस्सा आता है तब वो जाकर के रिवॉल्यूशन स्टार्ट कर देते हैं। तो देन फाइनली यहाँ पर भी क्या हो गया कि रिवॉल्यूशन तो हुआ, फिर उसके बाद लास्ट में क्या हुआ कि finally after the sign of treaty of Constantinople Greek was declared as independent nation, ठीक है, वहाँ पर भी 1832 में जो है ग्रीक ने अपने आप को इंडिपेंडेंट जो है वो वहाँ पर क्या कर दिया, डिक्लेयर कर दिया। और इसी में ही क्या हुआ, ये जो आपका एज ऑफ रिवॉल्यूशन है ना, इसी एज में ही रोमांटिसिज्म एंड नेशनल फीलिंग्स क्या हो गई, स्टार्ट हो गई लोगों के बीच में। ये रोमांटिसिज्म क्या है इसे भी समझ लेते हैं, ठीक है। तो रोमांटिसिज्म का मतलब है it introduced nationalism through art and love. ये जो लोग थे रोमांटिसिज्म वाले, ये सोचते थे कि लोगों के बीच में जो भी नेशनलिज्म है, देशभक्ति की भावना है, वो सिर्फ और सिर्फ आर्ट और लव से ही क्या की जा सकती है, इंक्रीज की जा सकती है। और They rejected nationalism by science and reasons. ये लोग क्या करते थे कि जो भी नेशनलिज्म है वो साइंस और रीजंस से इंक्रीज नहीं किए जा सकते, इनका ये मानना था और ये इनको रिजेक्ट करते थे। ये सिर्फ और सिर्फ प्रेफर करते थे आर्ट और लव को, इसीलिए इसे रोमांटिसिज्म कहा जाता है। तो ये क्या है आपका टॉपिक है जिसमें आपने पढ़ा द एज ऑफ रिवॉल्यूशन, ठीक है। रिवॉल्यूशन का मतलब ऐसा एज जिसमें लोगों के बीच में क्या हो, रिवॉल्यूशन स्टार्ट हो जाए और वो क्या हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए आपस में, मतलब वो कंट्री इंडिपेंडेंट हो जाए। अब आपको एक, यहीं पर एक पॉइंट आपको मैं नोट बताऊंगी। ये आपका अभी पिछले टू थाउजेंड नाइनटीन में बोर्ड में क्वेश्चन आया था, ठीक है, ज़ॉलवेरिन ये क्या होता है, ये क्वेश्चन आपका पूछा था और ये सिर्फ वन मार्क्स का क्वेश्चन था। तो यहाँ पर क्या होता है ज़ॉलवेरिन, तो ये क्या थे, the new middle class वो क्लास मेक्स ज़ॉलवेरिन। ज़ॉलवेरिन को जो थे वो न्यू मिडिल क्लास ने बनाया था। Zollverein is a custom union form in 1834। Zollverein एक कस्टम यूनियन था जो कि 1834 में बनाया गया था, ठीक है, 1834 में स्टेबलाइज किया गया था। और ये करते क्या थे मेनली ये जानिए, दे एबॉलिश्ड टैरिफ बैरियर्स। ये क्या करते थे, जो भी टैरिफ बैरियर्स थे उनको फिनिश कर देते थे, इनका यही काम था। और इसके अलावा they abolished 28 of 30 currencies. उस टाइम क्या थे, बहुत ज़्यादा करेंसीज स्टार्ट हो चुकी थी, तो इन लोगों ने क्या किया, ज़ॉलवेरिन ने ये जैसे कि 30 में से 28 जो भी करेंसीज थी उनको फिनिश कर दिया, उनको एबॉलिश कर दिया, ओके। तो इस तरह से जो है ज़ॉलवेरिन का ये फंक्शन था और ज़ॉलवेरिन को बनाया किसने था, न्यू मिडिल क्लास वालों ने। तो आई होप आपको अभी तक कुछ समझ में तो आ ही गया होगा कि किस तरह से जो है लोगों के बीच में रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ, एज ऑफ रिवॉल्यूशन आया। इसके पहले आपने पढ़ा the making of nationalism in Europe, Europe में नेशनलिज्म कैसे स्टार्ट हुआ। और इसके पहले आपने जो है आ, ये भी चीज़ देखा कि फ्रांस में जो रिवॉल्यूशन था वो कैसे स्टार्ट हुआ और लोगों के बीच में नेशनलिज्म का आइडिया कैसे इंक्रीज़ हुआ। तो ये सारे टॉपिक्स अब आपने देख लिए। अब आपको नेक्स्ट आपको पढ़ना है, आपका फोर्थ है the making of Germany and Italy, यानी कि जर्मनी और इटली ये कैसे बने थे। तो इन जैसे कि आपको पता है कि हर कोई कंट्री जो था वो एक बार तो मतलब ज़रूर ही वो था, क्या था मतलब वहाँ पर किसी ना किसी का शासन था ही, ठीक है। तो हर कोई कंट्री जो थी वो फ्री होना ही चाहती थी। तो यहाँ पर क्या हुआ कि 1861 में इटली गॉट फ्रीडम, ठीक है, इटली वालों ने अपने आप को फ्री मतलब इंडिपेंडेंस जो था वो डिक्लेयर कर दिया था। एंड 1871 में जर्मनी वालों ने अपने आप को क्या कर दिया था, डिक्लेयर कर दिया था एज अ इंडिपेंडेंस कंट्री, ठीक है, जर्मनी गॉट फ्रीडम। बट हुआ क्या था कि फर्स्ट है आपका मेकिंग ऑफ जर्मनी। जर्मनी कैसे बनी, ये क्या था कि जर्मनी एक बार में नहीं बनी, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ था कि this is the This is the seven year war with Austria, Denmark and France. यहाँ पर क्या हुआ, जर्मनी को बनने से पहले यहाँ पर बहुत ज़्यादा वॉर चला था, ठीक है, ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस के बीच में, और सात सालों तक युद्ध चला था। इतना ज़्यादा युद्ध मारपीट होने के बाद फिर 1871 में William first was proclaimed as German emperor, ठीक है, विलियम फ़र्स्ट ने अपने आप को जर्मन एम्परर क्या कर दिया, घोषित कर दिया। Then finally the process of nation build, और फिर जाकर लास्ट 1871 में यहाँ पर जो था वो नेशन जो है वो बनना स्टार्ट हो गया, ठीक है, यानी जर्मनी ने अपने आप को क्या कर दिया, फ्री कर दिया, डिक्लेयर। आपको पढ़ना है अब मेकिंग ऑफ इटली। यहाँ इटली ने, इटली के साथ क्या हुआ था कि during the middle of the nineteen century Italy was divided into seven states. पहले तो नाइनटीन सेंचुरी के मिडल में इटली जो था वो सेवन स्टेट्स में डिवाइड था, ठीक है, लेकिन फिर क्या हुआ कि 1861 में विक्टर इमैनुअल सेकेंड ने अपने आप को जो है इटली का किंग क्या कर दिया, डिक्लेयर कर दिया, बिकेम किंग ऑफ इटली, ठीक है, इटली का राजा बन गया। तो वहाँ पर लोगों ने अपने आप को जो है इटली बना, मतलब इटली जो था तब जाकर बन के रेडी हुआ। ये सारी चीज़ें आपको जब मैं बुक पढ़ाऊँगी आपको पूरा ग्राफ वहाँ पर दिखाऊँगी कि पहले इटली कैसे था, वो छोटा-छोटा अलग-अलग वहाँ पे अपना कोई कहीं रहता था, कोई कहीं रहता था, कोई अलग बोलता था, कोई कुछ बोलता था। लेकिन बाद में जब 1861 में क्या हुआ, पूरा एक इटली कंबाइंड होकर के एक नया वहाँ पर क्या बनेगा, मैप बनेगा। तो आपको मैं एक एक चीज़ उसमें बताऊंगी, तो बुक भी रीड होगा, ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए, बुक भी पूरी रीड होगी और हर एक चीज़ उसमें भी क्लियर होगी। तो पहले तो यहाँ पर आपको जो है ये सारी चीज़ें समझनी ज़रूरी है। एंड सेकेंड एंड थर्ड है आपका making of Britain. Britain, Britain जो आप सोचते हैं वो अकेला ब्रिटेन नहीं है, ठीक है, ब्रिटेन जो है वो कई कंट्रीज़ को मिलाकर बना है। ब्रिटेन को ही आप यूके बोलते हैं, यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। तो ब्रिटेन में कौन-कौन सी कंट्रीज़ आती हैं, ब्रिटेन में होता है, आता है आपका इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, आयरलैंड और वेल्स। ये जितनी भी आपकी कंट्रीज़ हैं फ्रेंड्स, ये सारी आपकी जो है ब्रिटेन में आती है, ठीक है। Industrial revolution brought economic prosperity. यहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन क्या हुआ, उन लोगों ने इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी क्या की, वहाँ पर स्टार्ट की, ठीक है। एक्ट ऑफ यूनियन, फिर यहाँ पर सेवन ज़ीरो सेवन में, सेवनटीन ज़ीरो सेवन में क्या हुआ, एक यूनियन आया, ठीक है, एक्ट ऑफ यूनियन हुआ, मर्ज, जिसने क्या किया, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मर्ज करके यूके बनाया। लेकिन अभी भी यूके पूरी तरह से नहीं बना है। फिर बाद में ही क्या हुआ कि later Ireland and Wales also merged to form Great Britain. पहले तो आपका यूके जब बना तो इंग्लैंड और स्कॉटलैंड था, ठीक है, बाद में फिर कुछ टाइम के बाद आपका ये आयरलैंड और वेल्स को ऐड किया गया, तब जाकर जो अभी आप प्रेजेंट टाइम में देख रहे हैं वो आपका यूके आपको बना हुआ दिखता है, ठीक है। यूके मीन्स ब्रिटेन है, तो ब्रिटेन और यूके जो है वो आपका अकेला नहीं बल्कि कई सारी कंट्रीज़ को मिला के बना है और वो 1707 में बना था, ठीक है।
अब आप पढ़ेंगे फिफ्थ, आप यहाँ पर जो टॉपिक था विजुअलाइजिंग द नेशन, मीन्स यहाँ पर ये जो आपका टॉपिक है, अभी तक आपने फोर टॉपिक क्लियर कर लिया, ठीक है। फिफ्थ आपका टॉपिक जैसे कि इसका नाम है विजुअलाइजिंग द नेशन, तो होता क्या है, इसका मतलब क्या है? विजुअलाइजिंग का मतलब होता है कि इमेजिनेशन, किसी चीज़ के बारे में सोचना, ठीक है, इमेज इमेजिन करना। तो इमेजिन किस चीज़ का आप करेंगे? अगर आपसे कोई कहे कि मान लीजिए इंडिया, ठीक है, इंडिया का नाम लेते ही आपके माइंड में तुरंत भारत माता का नाम आ जाता है, इमेजिन करते हैं ना आप, ठीक है, और तुरंत आपके माइंड में जो है पूरे इंडिया का मैप आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, इसमें विजुअलाइजिंग द नेशन वाले आपके टॉपिक में क्या आपको पढ़ना है, इसमें आपको बताया गया है कि nations were portrayed as female figure, जैसे एलेगरी कहते हैं, ठीक है। ये जो आपका राष्ट्र है, ये जो आपका नेशन है, उसे एक फीमेल फिगर जो है वो दिया गया है। जैसे like in India Bharat Mata, like in Germany Germania, and like in France Marianne, ठीक है। तो ये सारी जो आपके माइंड में थॉट्स हैं, ये आपको जो है बताया गया है कि जो भी फ्रीडम है, ठीक है, जो भी मतलब कि इन जो भी आपका नेशन है उसे एक, एक फीमेल फिगर माना गया है, उसी को कहते हैं विजुअलाइजिंग द नेशन, मतलब नेशन को इमेजिनेशन करना, ठीक है, कि एक नेशन है उसमें ये जो इमेजिनेशन है वो एक फीमेल फिगर के फॉर्म में करना है, ठीक है। आपने देखा होगा जैसे कि इंडिया में होता है, ठीक है, ये आपका बहुत ही अच्छा बेस्ट एग्जांपल है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है आपकी भारत माता, इनको देखते ही हमारे अंदर जो है नेशनलिज्म का क्या होने लगता है, स्टार्ट हो जाता है नेशनलिज्म, तो हम मन में ही कहने लगते हैं भारत माता की जय, ठीक है। तो ये है वो। और ये है आपकी जर्मेनिया, जैसे कि जर्मन में होते हैं, ठीक है, वहाँ के लोग, जर्मनी के लोग जो है वो, ये उनकी मतलब की माता है, जैसे हमारी भारत माता है वैसे जर्मनी की माता है, ठीक है। तो अब ये एलेगरी वर्ड क्या है इसे समझिए। यह क्या होते हैं कि an abstract idea is expressed through a person और थिंग, यानी कि एक तरह का अब्स्ट्रैक्ट आइडिया है। अब्स्ट्रैक्ट का मतलब है कि एक तरह का जो इमेजिन करने वाला एक ये आइडिया है जो कि एक पर्सन या फिर एक इंसान के मतलब किसी एक थिंग के थ्रू होता है, विचार के थ्रू। जैसे कि ये जो आपकी एलेगरी होती हैं, ये जो स्टोरी है दो तरीके की बनाती हैं। एक तो an allegory story has two means, one is literal and one symbolic, ठीक है। एलेगरी का मतलब दो दो तरीके का रीज़न होता है, मतलब दो तरीके का यहाँ से मीनिंग निकलता है, एक तो लिटरल निकलता है और दूसरा सिंबॉलिक। मीन्स ये जैसे कि लिटरल का मतलब है कि ये आपकी मतलब कंट्री है, ठीक है, लिटरल है, और साथ ही एक तरह का वहाँ का ये सिंबल भी रिप्रेजेंट करती हैं। जैसे कि अगर भारत माता का सिंबल दिखा दिया जाए तो सब समझ जाएंगे कि इंडिया की बात की जा रही है। तो ये तरह एक तरह का क्या है, सिंबल है। और भी कुछ यहाँ पे पॉइंट्स हैं, जैसे Artist in eighteenth and nineteen century found a way out by personifying a nation. मतलब जो आर्टिस्ट लोगों थे, लोग थे, उन लोगों ने एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी में क्या किया कि किसी भी नेशन को पर्सोनिफाई करने के लिए उन लोगों ने एक तरीका सोचा कि ऐसा थोड़ी होता है कि किसी भी नेशन में मतलब कि आ, ऐसी इमेजिन हो जाए तो नेशन को पर्सोनिफाई करना ज़रूरी है। तो फिर क्या हुआ, the female form that was chosen to personify the nation did not stand for any particular women in real life. यहाँ पे क्या हुआ कि इन लोगों ने फीमेल फिगर तो मतलब कि सोचा, ठीक है, दे चूजन, मतलब उन्होंने पर्सोनिफाई किया, ठीक है, एक फीमेल के फॉर्म में, और लेकिन ये कोई एक पर्टिकुलर वुमेन नहीं थी किसी के रियल लाइफ की। Rather it sought to give the abstract idea of the nation a concrete form. यहाँ पर बस एक तरह का आइडिया था कि ठीक है ये फीमेल फिगर है और इस फिगर से जो है हमें इस नेशन के बारे में जो है इमेजिनेशन हो जाता है, विजुअलाइजेशन हो जाता है। तो that is the female figure became an allegory of nation, of the nation. यानी कि इस तरह से क्या है, ये एक फीमेल फिगर है जो कि एक नेशन की एलेगरी होती है। मीन्स ये एक तरह का बस क्या है, सिंबल है जो कि बताता है कि ठीक है ये हमारी नेशन है और ये हमारी नेशन का क्या है, एक फीमेल फिगर है, ठीक है। अब आपका लास्ट पॉइंट है नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म। तो नेशनलिज्म का मतलब तो अभी मैंने आपको फर्स्ट में ही बता दिया था कि feeling of patriotism means nationalism means feeling of patriotism, तो ये तो आप जानते ही हैं। इंपीरियलिज्म आपके लिए एक नया वर्ड हो सकता है। तो इंपीरियलिज्म का मतलब होता है कि किसी भी नेशन की बाउंड्रीज को इंक्रीज करना। देन इस तरह से इंपीरियलिज्म का मतलब क्या होता है, increasing the boundary of nation, किसी भी नेशन की बाउंड्री को बढ़ाना, ठीक है। जैसे कि अभी तक तो ठीक है आपके अंदर जो है नेशनलिज्म की फीलिंग्स तो स्टार्ट हो गई, लेकिन हमें अपने नेशन को क्या करना है, एक तरह से आगे बढ़ाना है, ठीक है, सिर्फ वहीं फिक्स नहीं रहना है, तो वही है आपका इंपीरियलिज्म। तो during the end of nineteen century nationalism started converting into imperialism. पहले तो नहीं, लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के बाद क्या हुआ, उसी दौरान उसी में ही क्या होने लगा कि लोगों के अंदर जो है इंपीरियलिज्म की जो फीलिंग थी वो स्टार्ट हो गई। And the policy of expanding countries power by use of military और अदर मीन्स इज कॉल्ड imperialism. यानी उन लोगों ने किसी तरीके से पॉलिसी को एक्सपेंड करना स्टार्ट किया और मिलिट्रीज वगैरह को यूज़ करके, जैसे कि आज हमारे कंट्री में भी होता है, हम क्या करते हैं कि नेशन को अपने अपने नेशन को जो है अच्छा बनाने के लिए हम हम जो है यूज़ करते हैं बहुत सारे पॉलिसीज़ वगैरह, तो ये सारे जो है आपके इंपीरियलिज्म में आएगा।
तो यहाँ पर जो है आपने I hope जो है आज चीज़ें समझ गई होंगी कि किस तरह से जो हमारा आज का जो चैप्टर है, जो कि बहुत मोस्ट डिमांडेड चैप्टर है और अक्सर बच्चों में कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो इस चैप्टर का कोई भी आपका कंफ्यूजन I hope अब नहीं रह जाएगा, क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से यहाँ पर जो नेशनलिज्म है वो यूरोप में स्टार्ट हुआ, यानी the rise of nationalism in Europe. तो एक बार में तो हुआ नहीं कोई भी चीज़, ठीक है, धीरे धीरे स्टार्ट हुई थी। पहले तो वहाँ पर आपका फ्रेंच में रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ था, फिर फ्रेंच में जब रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ तो लोगों के अंदर आइडिया स्टार्ट होने लगा कि ठीक है अभी फ्रेंच में हुआ है, अब हमें भी ये चीज़ सोचना चाहिए कि हमें भी अपना क्या होना चाहिए, एक अलग फ्लैग बने, एक अलग नेशनल एंथम बने, हर चीज़ हमारी अलग हो, हम फ्री रहें, ठीक है। लोगों का सबका अपना अपना थॉट होता है, तो सब लोग अपना अपनी थॉट्स के थ्रू जो है उनको अगर लाइफ स्पेंड करनी तो उससे करें। लेकिन एक बार में ये स्टार्ट नहीं हुआ था, पहले तो फ्रेंच में हुआ था, फिर उसके बाद आपका जो है यहाँ पर क्या हुआ, the making of nationalism in Europe, फिर यूरोप में स्टार्ट हुआ। यूरोप में सिर्फ यूरोप आपका अकेला यूरोप नहीं है, यूरोप में आपके बहुत सारे कंट्रीज़ आते हैं, आपके फ्रांस आता है, आपका इटली आता है, आपका यूके आता है, ठीक है, और रूस वगैरह सब इसी में आते हैं, रशिया वगैरह सब इसी में आते हैं। लेकिन ये सिर्फ एक बार में नहीं हुआ था, धीरे धीरे स्टार्ट हुआ था। जैसे कि अभी आपने देखा कि 1861 में इटली जो है वो फ्रीडम अपने आप को डिक्लेयर करता है, 71 में जो है आपकी जर्मनी फ्रीडम डिक्लेयर करती है, 1707 में आपके जो है यूके ने डिक्लेयर कर दिया खुद को फ्रीडम। तो ऐसे ही आपका जो है फ्रेंच फ्रांस में जो था वो 1789 में तो हुआ था, बट फिर से नेपोलियन आ गया। तो ये सारे रीजंस थे जो कि आपके इस चैप्टर में आपने पढ़े हैं, ठीक है। फिर आपने जो है लास्ट में ये चीज़ समझा कि ठीक है अब हमारा सबका नेशन जो था वो बन चुका है, फ्रीडम हो चुका है, लेकिन किसी नेशन को फ्रीडम होने के बाद ये भी तो जानना ज़रूरी है कि उस नेशन को हम कैसे विजुअलाइज़ कर रहे हैं, कैसे देख रहे हैं। ये अगर जर्मनी है तो जर्मनी को कैसे विजुअलाइज़ करेंगे हम अपने माइंड में, तो वहाँ जो है जर्मेनिया जैसे वहाँ पे होती हैं एलग्री, ठीक है। फिर आपने अभी लास्ट में देखा नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म कि आपका राष्ट्र भी बन चुका है, आप फ्रीडम हो चुके हैं, आपके माइंड में विजुअलाइजेशन भी हो गया किसी नेशन के लिए, ठीक है। फिर आपने जो है अपने माइंड में वहाँ पर जो है इंपीरियलिज्म भी स्टार्ट कर दिया, यानी कि बाउंड्रीज़ को इंक्रीज़ करना, नेशन को जो है वो आगे को बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। तो इस तरह से आपको जो है ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो और साथ ही आप अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं जल्दी से जल्दी, क्योंकि आपका बोर्ड है और एग्ज़ाम्स होने हैं, ये कंफर्म है। आप कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं इस चैप्टर का बुक जो है वो रीड करूंगी और बहुत ही डिटेल्स में हम पढ़ेंगे, हर एक चीज़ को वहाँ पर पढ़ेंगे, कुछ भी स्किप नहीं करेंगे।
और इस वीडियो में जो है हमने बहुत सारी चीज़ों को सीख लिया है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.